हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class 6 to 8 की activity sheet number 8 करने वाले हैं। डेट है इसकी 25 january 2022 और इसको स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए जिससे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहे। देखते हैं आज की वर्कशीट में क्या है। Do you know Republic Day is celebrated on 26 January every year. क्या आपको पता है कि रिपब्लिक डे हर साल 26 जनवरी को मनाया जाता है? On this day in 1950 constitution rule book of India was implemented. तो इस दिन जो हमारा 1950 में 26 जनवरी के दिन जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो लागू हुआ था इंडिया में। कॉन्स्टिट्यूशन क्या है भारत का? भारत का कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब है रूल की बुक्स, बुक यानी कि जितने भी नियम हैं, जितने भी नियम हैं वो 1950, 1950 में 26 जनवरी के दिन से ही लागू हुए थे। ठीक है, इसलिए इस दिन रिपब्लिक डे मनाया जाता है क्योंकि इस दिन भारत का कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया में लागू हुआ था। ओके, अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। डियर लर्नर्स, आप लोग मोबाइल या लैपटॉप पर गेम्स तो खेलते ही होंगे, बट क्या आपने कभी अपनी लाइफ में कॉम्पिटिटिव गेम फील्ड बैटल दिया है? एक ऐसा बैटल जहां पर आप लाइव थाउजेंड्स ऑफ लर्नर्स के साथ कम्पीट कर सकते हो एंड साथ ही scholarships, medals and merit certificates भी जीत सकते हो। ये सब पॉसिबल है Unacademy Combat में, जिसमें इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के थ्रू फ्रेम्ड क्वेश्चंस होंगे both in English and Hindi. Real time leader board generate होगा after every question. Personalise scores and rating से आप अपना परफॉर्मेंस इवेल्युएट कर सकते हैं। डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा हर क्वेश्चन का। और सबसे इंपॉर्टेंट, टॉप परफॉर्मर्स को मिलेगा merit certificate, medals and you can win scholarships worth rupees 1 crore. ये कॉम्बैट एक फ्री लाइव टेस्ट है जो class 6 से 12 तक के स्टूडेंट्स दे सकते हैं एवरी संडे अनअकैडमी के ऐप या वेबसाइट पे। टोटल 30 क्वेश्चंस होंगे जिन्हें आपको 45 से 60 मिनट में सॉल्व करना होगा। साथ ही अनअकैडमी लाया है limited period offer. 12 month and above के प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा 3 मंथ का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। इसी तरह 12 मंथ एंड अबव के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा 6 मंथ का क्रिएटिव कॉर्नर सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं। मेरा कोड BLOWM10 use करें टू इनरोल फॉर फ्री। इतना ही नहीं, इस कोड से आप कोई भी सब्सक्रिप्शन बाई कर सकते हैं 10% ऑफ पर। सो लर्नर्स, अनअकैडमी के साथ let's crack it. Okay, so चलिए अब अपनी वर्कशीट कंटिन्यू करते हैं।
आगे है identify the national festival being celebrated in this picture. तो ये जो पिक्चर आपको दिखा रखी है इसमें कौन सा नेशनल फेस्टिवल मनाया जा रहा है, तो ये रिपब्लिक डे मनाया जा रहा है इस पिक्चर में, तो इधर आप रिपब्लिक डे लिखेंगे। फिर है write the number of colours in our national flag. सभी को पता है कि भारत का जो नेशनल फ्लैग है तिरंगा, उसमें कितने कलर्स होते हैं, तो saffron, white and green, three colours होते हैं नेशनल फ्लैग में। जैसे देखिए ये हमारा नेशनल फ्लैग है, इसमें थ्री कलर्स हैं, तो आंसर आएगा three. Name the shape formed by marching man. ये जो मार्चिंग मैन है इनके द्वारा कौन सी शेप बन रही है, तो देखिए अगर आप देखें तो ये ट्राइंगल बना रहे हैं, तो आंसर है ट्राइंगल। ओके, ट्राइंगल पर आप टिक लगा दीजिएगा। Now take help from above picture and colour our national flag. यहाँ साइड में आपको हमारा नेशनल फ्लैग दिख रहा है, ये नेशनल फ्लैग है हमारा, इसे आपको कलर करना है। तो आप उसी तरीके से कलर करेंगे जिस तरीके से हमारे नेशनल फ्लैग में कलर होता है। ओके, तो हम लोग सबसे पहले ऑरेंज कलर लेंगे और ऑरेंज कलर सबसे पहले करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम दूसरे कलर्स भी फिल करेंगे। सबसे पहले आप इसको ड्रॉ कीजिए, उसके बाद बारी बारी से तीनों कलर फिल कीजिए। सबसे ऊपर हमारा सैफरन आएगा यानी ऑरेंज, ऑरेंज कलर करने के बाद बीच में हमारा ग्रीन कलर आएगा, सॉरी बीच में वाइट ही रहेगा और लास्ट में ग्रीन कलर आएगा। और ये जो चक्र होता है तिरंगे में, बीच में जो चक्र होता है इसमें कौन सा कलर आएगा, इस व्हील में तर, जो चक्र है उसमें आएगा ब्लू कलर। ओके, तो अब हम ब्लू चूज़ कर लेते हैं और यहाँ इसमें ब्लू कलर कर लेते हैं, ये ब्लू कलर हो गया। उसके बाद यहाँ नीचे हमारा ग्रीन कलर आएगा और बीच में वाइट ही रहता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अच्छे से अपनी कॉपी में इसे ड्रॉ करेंगे, क्वेश्चन लिखेंगे, ड्रॉ करेंगे, उसके बाद इस पर कलर करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया ग्रीन कलर, थोड़ा डार्क कर देती हूँ, ये देखिए ये बन गया हमारा, आ, मतलब कलर हो गया हमारे फ्लैग में। फिर है देखिए the name of shape in which I have filled saffron colour is, जो सैफरन कलर है यानी जो ऑरेंज कलर है वो जो हमने जहाँ पर भरा है उस शेप का नाम क्या है। तो देखिए इस शेप में हमने सैफरन कलर भरा है और ये शेप है रेक्टेंगल, तो आंसर हो जाएगा rectangle. The name of shape in which I have filled green colour is, green colour जिस शेप में भरा है वो भी देखिए ये कौन सी शेप है, रेक्टेंगल है, तो इसका आंसर भी रेक्टेंगल होगा। The name of shape in which I have filled blue colour is, blue colour जिस शेप में भरा, भरा है उस शेप का क्या नाम है, तो देखिए ब्लू कलर आपने यहाँ बीच में चक्र में भरा है और ये सर्कल शेप है, तो आंसर आएगा सर्कल। ओके, इतना देखने के बाद है count number of squares, rectangles, circles and triangles in the following picture, colour the picture with your favourite colours. तो यहाँ अब लास्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है, यहाँ आपको एक पिक्चर दिखा रखी है। इस पिक्चर में आपको number of circle, number of rectangle, number of triangles and number of squares गिनने हैं और यहाँ लिखने हैं। So what we have to do is, हमें क्या करना है, सबसे पहले हम सर्कल्स गिनते हैं कि इस पिक्चर में कितने सर्कल्स हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ये एक सर्कल हो गया। ओके, बॉल देखिए सर्कल शेप है, तो टू सर्कल तो ऐसे ही हो गए। ओके, उसके बाद अगर आप देखें तो ये दो आँखें हैं इसकी, ठीक है, ये जो दो आँखें हैं वो भी गोल गोल है, तो ये हमारे टू सर्कल तो ऐसे ही हो गए थे, फिर ये टू सर्कल और हो जाएंगे, यानी ये हमारे two plus two four, four circle हो गए। देखिए one two three four, four circle हो गए। और सर्कल कौन कौन से हैं देखिए, फाइव, इसकी भी दो आँखें, सिक्स सेवन, फिर एट नाइन, और इनके अंदर भी छोटे छोटे दो सर्कल हैं, टेन इलेवन, इलेवन हो गई। उसके बाद देखिए दो सर्कल और, ट्वेल्व थर्टीन, थर्टीन सर्कल हो गए। उसके बाद fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty, यहाँ तक ट्वेंटी सर्कल। फिर देखिए twenty one twenty two twenty three and twenty four. Okay, फिर ये ट्वेंटी फाइव होगा, देखिए ये वाला ट्वेंटी फाइव और इसकी दो आँखें twenty six and twenty seven. तो इस तरीके से इस पूरे पिक्चर में कितने सर्कल्स हुए, हमने जो गिने वो आए ट्वेंटी सेवन। तो कितने सर्कल्स हैं, ट्वेंटी सेवन। ओके, यहाँ आप नंबरिंग लिख दीजिए, यहाँ आप नंबर लिखेंगे कि twenty seven number of circles हैं। फिर देखिए ये जो पिक्चर है ना, गिनने के साथ साथ आपको इसमें कलर भी फिल करने हैं, तो सुंदर सुंदर आप कलर भी फिल कीजिएगा। फिर अब हम गिनेंगे नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स। रेक्टेंगल्स कितने हैं, तो एक्चुअल में बहुत सारे रेक्टेंगल्स हैं, तो कितने नंबर आएंगे आप गिन लीजिएगा क्योंकि बहुत सारे हैं। थर्टी सिक्स हैं टोटल, ठीक है, थर्टी सिक्स टोटल रेक्टेंगल्स हैं। जैसे अगर आप जैसे देखिए रेक्टेंगल की शेप क्या होती है, रेक्टेंगल इस शेप का होता है, राइट। तो जैसे इसके हाथ, ये देखिए दो, ये हो गया एक दो, दो रेक्टेंगल्स हो गए यहाँ तक। फिर तीन चार पाँच छः, छः रेक्टेंगल हो गए, फिर सात आठ, ओके नौ दस ग्यारह बारह। तो इस तरीके से मतलब आप गिनेंगे। देखिए सॉरी ये एक हो गया ना, देखिए ये एक हो गया, फिर इसके अंदर एक और रेक्टेंगल है। तो इस तरीके से बहुत सारे रेक्टेंगल इस पिक्चर में आपको देखने को मिलेंगे। कितने हैं, थर्टी सिक्स हैं, तो आप काउंट कर कर थर्टी सिक्स इधर आएगा। उसके बाद नंबर ऑफ ट्राइंगल्स, ट्राइंगल्स कितने हैं, तो ट्राइंगल्स भी कम ही हैं यहाँ पर, ज़्यादा नहीं है ट्राइंगल्स। तो देखिए एक ये हो गया, एक ये हो गया, टू ट्राइंगल्स ऐसे हो गए। और बाकी अगर आप गौर से देखें तो देखिए ये बैलून्स के नीचे भी तीन ट्राइंगल इस तरीके से हो जाएंगे। तो यहाँ से तीन, यहाँ से दो, इट मीन्स पांच ट्राइंगल है पूरे पिक्चर में, और कहीं ट्राइंगल आपको नहीं दिखेगा। तो यहाँ हमारा आंसर फाइव आ जाएगा। उसके बाद नंबर ऑफ स्क्वायर, स्क्वायर की शेप कैसी होती है, इस तरीके से स्क्वायर होता है। देखो one two three four five six seven eight, eight square तो इधर ही हो गए, आठ हो गए। फिर अगर हम थोड़ा जूम करें, अभी हमारे एट हुए हैं, तो ये देखिए ये वाला एट नाइन हो गए, नाइन। उसके बाद और देखते हैं टेन इलेवन, ओके, और ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, फिफ्टीन एंड देखिए सिक्सटीन और ये देखिए सेवनटीन हो जाएगा। ठीक है, तो अगर छोटे छोटे जो छोटे छोटे से स्क्वायर्स हैं उन्हें भी गिने तो टोटल एक ये भी हो गया, तो ये हमारे टोटल कितने होंगे, एटीन हो जाएंगे। नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने हो जाएंगे, एटीन। ओके, तो आप टोटल गिनिएगा इसे और आप पाएंगे कि एटीन स्क्वायर्स हैं इस पिक्चर में टोटल। ओके, तो इस तरीके से आज की वर्कशीट होती है पूरी। आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Meet you soon in the next video. Thanks for watching.